हेलो फ्रेंड्स, VB Garden में आपका स्वागत है। तो फ्रेंड्स, आज की जो वीडियो है ऐसे परमानेंट समर फ्लावरिंग प्लांट के ऊपर है, जिनको आप मई जैसे अभी ख़त्म हो रहा है, जून आ रहा है, तो जून में अगर आपने कोई नर्सरी से प्लांट लेने हैं तो कौन कौन से लेने हैं वो शेयर करूँगी इस वीडियो में। तो इनका जो है प्राइस भी ज़्यादा नहीं रहेगा और इनकी केयर भी ज़्यादा नहीं करनी पड़ेगी और गर्मियों में ये आपको फूल भी देंगे और ये परमानेंट हैं सभी के सभी। तो इस तरह के ही प्लांट आपसे इस वीडियो में शेयर करूंगी। तो ये सभी के ये सभी प्लांट मेरे पास हैं और इनके नेम और प्राइस भी शेयर करूंगी इस वीडियो में। तो आइए देखते हैं। सबसे पहला प्लांट है कोलियस। तो कोलियस आप इस समय नर्सरी से ले सकते हैं। कोलियस एक परमानेंट प्लांट होता है, बहुत सारे डिफरेंट रंग में ये आपको मिलता है। प्राइस इसका बहुत ही कम रहता है, बीस पच्चीस रुपये का ये प्लांट हमारे यहाँ तो मिल जाता है। केयर इसकी ज़्यादा नहीं करनी पड़ती है, ज़्यादा धूप में नहीं रखना है इसको, एक दो घंटे की धूप में रखिए और कम पानी दीजिए, वेल ड्रेन मिट्टी में ग्रो कीजिए, फिर कोलियस सालों साल चलता है। इस समय आप जो है हिबिस्कस के प्लांट भी अपने गार्डन में ऐड कर सकते हैं, चाहे देसी है चाहे हाइब्रिड है। और देखिए ये रेड वाला देसी है, ये बरसात के दिनों में बहुत ही अच्छे से फ्लावरिंग करता है, परमानेंट प्लांट है। रंग इसमें आपको और भी मिल जाएंगे, देसी हो चाहे हाइब्रिड हो, दोनों आप इस समय अपने गार्डन में ऐड कर सकते हैं। जो हाइब्रिड हैं वो लगभग पूरा साल ही फूल देते हैं, दोनों प्लांट परमानेंट हैं। केयर इनकी ज़्यादा नहीं करनी पड़ती है, वेल ड्रेन मिट्टी में ग्रो कीजिए। हाइब्रिड को ज़्यादा धूप में नहीं रखना होता है, तीन चार घंटे की सुबह की धूप में रख सकते हैं, दोपहर की धूप से बचाना होता है। फिर ये अच्छे से चलते रहते हैं और फूल भी देते रहते हैं। देखिए ये एक्सोरा का प्लांट है, तो गर्मी के दिनों में एक्सोरा को भी आप अपने गार्डन में ऐड कर सकते हैं। इसको भी जो है ज़्यादा धूप इसको पसंद नहीं होती है, सुबह की तीन चार घंटे की पाँच घंटे की धूप में रख सकते हैं, दोपहर की धूप से इसको भी बचाना होता है। ये भी प्लांट आपको सत्तर अस्सी से लेकर सौ रुपये तक नर्सरी पर मिल जाता है। इसमें भी बहुत सारे रंग होते हैं, केयर कोई ज़्यादा नहीं करनी पड़ती है। वेल ड्रेन मिट्टी में लगाइए, इसमें गार्डन सॉइल, रेत और खाद मिलाइए और फिर ये अच्छे से ये फूल देता रहता है। ज़्यादा पानी भी नहीं देना है और इसके गमले की मिट्टी सूखी भी नहीं रखनी है। तो फिर ये प्लांट जो है अच्छे से फ्लावरिंग करता है और इसमें भी आपको बहुत सारे रंग मिल जाते हैं। तो ये भी एक परमानेंट समर फ्लावरिंग प्लांट है जिसमें लगभग फूल आते रहते हैं पूरी गर्मियाँ और सर्दियों में थोड़ा सा ये डोरमेंसी में रहता है। तो देखिए पेंटास का फ्लावरिंग प्लांट आप अपने गार्डन में ऐड कर सकते हैं गर्मी के दिनों में। ये प्लांट लगभग सारा साल फूल देता है, खासकर जो ड्वार्फ वैरायटी होती है। मेरे पास तीन प्लांट हैं इसके और ये प्लांट कम या ज़्यादा फ्लावरिंग जो है करते रहते हैं पूरा साल। गर्मियों में इसमें ज़्यादा फूल आते हैं, बरसात के दिनों में भी ज़्यादा फूल आते हैं, सर्दियों में भी फूल आते हैं, थोड़े कम आते हैं, मगर ये लगभग प्लांट पूरा साल ही फूल देते रहते हैं। बहुत सारे डिफरेंट रंग में ये आपको मिल जाएंगे। पचास साठ रुपये इसका प्राइस होता है। केयर कोई ज़्यादा नहीं करनी पड़ती है, ज़्यादा धूप में इसको नहीं रखना होता है। सर्दी के दिनों में चाहे पूरी धूप में रख सकते हैं, पर गर्मी के दिनों में सुबह की तीन चार घंटे की धूप में रखिए, बाकी समय जो है जो दोपहर की तेज़ धूप होती है उससे इसको बचाइए। पूरे दिन की धूप में इसको नहीं रखना है, तीन चार घंटे की धूप आप इसको दे सकते हैं। फिर ये देखिए अच्छे से चलता है। वेल ड्रेन मिट्टी में ग्रो कीजिए। पानी हमेशा इसके गमले में जो है इसकी मिट्टी में मॉइस्चर बना रहना चाहिए, इसकी मिट्टी ड्राई नहीं होनी चाहिए। और महीने में इसको कोई भी ऑर्गेनिक फर्टिलाइज़र आप दे सकते हैं अच्छी फ्लावरिंग के लिए। तो देखिए क्रोसेंड्रा है ये, क्रोसेंड्रा भी एक कम धूप में फूल देने वाला प्लांट होता है, इसको ज़्यादा धूप पसंद नहीं होती है। तो ये भी प्लांट आपको पचास साठ रुपये का मिल जाएगा। इसमें रंग और भी होते हैं। मेरे पास देखिए ऑरेंज कलर है। तो ये शायद अगर आपके गार्डन में ज़्यादा धूप नहीं आती है तो आप इसको लगा सकते हैं। पूरी गर्मियाँ ये फूल देता है और जो है बना भी रहता है पूरा साल। तो गर्मी के दिनों में आप फूल लेने के लिए अडेनियम का प्लांट भी लगा सकते हैं। अडेनियम का प्लांट भी जो है गर्मी के दिनों में, बरसात के दिनों में या बरसात के बाद के दिनों में बहुत ही अच्छे से फ्लावरिंग करता है। जब तक बहुत ज़्यादा सर्दी नहीं आती तब तक इसमें फूल आते रहते हैं। परमानेंट प्लांट है। इसमें देखिए इस तरीके से ग्राफ्टेड अडेनियम जो रोज़ी अडेनियम होते हैं जिसमें काफ़ी बड़े बड़े साइज़ के फूल आते हैं। डिफरेंट कलर में इसके फ्लावर प्लांट मिलते हैं। देसी भी होता है जिसमें सिंगल पेटल के फूल आते हैं और कलर भी इसमें आपको बहुत सारे मिल जाते हैं। प्राइस जो है दोनों का अलग होगा। जो ग्राफ्टेड होते हैं वो थोड़े से महँगे मिलते हैं। छोटा प्लांट आपको सौ डेढ़ सौ का मिलेगा और जो देसी वाले होते हैं जिसमें सिंगल पेटल के ही फूल आते हैं वो आपको थोड़ा सा सस्ता मिल जाएगा। छोटा प्लांट साठ सत्तर रुपये का। देखिए इस तरीके से इसमें फूल आते हैं। इसको वेल ड्रेन मिट्टी में ग्रो करना है, पानी कम देना है, पूरी धूप में रखना है। जब फूल खिल जाए आप फिर कम धूप में रखिए, फिर फूलों की जो लाइफ है थोड़ी सी लंबी हो जाएगी। पूरी धूप में रखेंगे तो फूल इसके बर्न हो जाते हैं धूप की वजह से। तो गर्मी के दिनों में अगर आप रंग बिरंगे फूल लेना चाहते हैं आप अपने गार्डन में सस्ते सस्ते, तो आप बिंका को लगा सकते हैं। बिंका आपको बहुत सारे डिफरेंट रंग में मिल जाता है, हाइब्रिड और देसी। और ये इसका प्राइस भी बहुत ही कम रहता है, पंद्रह बीस रुपये का आपको प्लांट मिल जाएगा। और देखिए पूरी गर्मियाँ ये प्लांट फ्लावरिंग करता है। जहाँ मैं कहूँ कि सर्दियों में भी इसमें थोड़े थोड़े फूल आते रहते हैं। तो ये प्लांट जो है लगभग पूरा साल ही फूल देता रहता है। सिर्फ जो हाइब्रिड है उसको पानी कम देना है, अच्छी खाद वाली मिट्टी में, वेल ड्रेन मिट्टी में इसको लगाना है, तो फिर ये अच्छे से फूल देता रहे। बरसात जब वो आए तब इसको ऐसी जगह रखिए जहाँ इस पर जो है बरसात का पानी लगातार ना गिरता रहे। और साथ में जो है महीने में एक दो, एक या दो बार आप फंगीसाइड जो होता है उसका पानी इसके गमले में डाल दीजिए। पानी में घोल के फंगीसाइड प्लांट को दे दीजिए, फिर इसको जो है फंगस भी नहीं लगता है और साथ में प्लांट जो है अच्छे से बना रहता है, फूल भी देता रहता है। तो बिंका को आप लगा सकते हैं अपने गार्डन में, इसकी फ्लावरिंग चलती रहती है सर्दियाँ आने तक। तो बिंका की तरह ही ये प्लांट जीनिया का है। तो जीनिया भी इस समय नर्सरी पर आपको मिल जाता है पंद्रह बीस रुपये का प्लांट। तो ये भी बहुत ही अच्छा समर फ्लावरिंग प्लांट है और इसको ले सकते हैं आप, लगा सकते हैं। इसको भी जो है ज़्यादा धूप की ज़रूरत नहीं होती है, सुबह की तीन चार घंटे की धूप में आप रख सकते हैं। और देखिए इसमें भी आपको बहुत सारे रंग मिल जाते हैं। इसमें अलग अलग टाइप भी होती हैं, कुछ छोटे फूल वाले होते हैं, कुछ इसमें बड़े फूल वाले प्लांट भी आपको मिलते हैं। तो जो आपको आपकी नर्सरी में मिल जाए इसको लगा सकते हैं। जब इसके फूल सूख जाएं तो आप गमले में ही मिट्टी में डाल दीजिए तो न्यू प्लांट भी इसके बन जाते हैं और फिर जो है बार बार आपको ख़रीदना भी नहीं पड़ेगा और इसके जो फूलों को सेव करके भी आप रख सकते हैं। नेक्स्ट सीज़न खुद प्लांट इसके उगा सकते हैं। तो देखिए ये चंपा का प्लांट है तो इसको भी अगर आपके पास नहीं है तो आप इसको लगा सकते हैं। इसमें भी आपको अलग अलग रंग के प्लांट भी मिल जाते हैं, जैसे नाग चंपा वगैरह है, डिफरेंट टाइप की के प्लांट भी इसके मिलते हैं। सबका जो प्राइस है अलग अलग रहता है। मेरा ये प्लांट देखिए, मैंने ये ख़रीदा नहीं है, मैंने कटिंग से ही ग्रो किया हुआ है। तो कटिंग से बहुत ही ईजिली ये ग्रो हो जाता है, इसकी कटिंग कभी भी फेल नहीं होती है। आप इसकी कटिंग जो है मई जून मंथ में भी लगा सकते हैं। इसका कटिंग कैसे लगानी उसका वीडियो मेरे चैनल पे है, चार पाँच दिन पहले मैंने वीडियो शेयर किया था, तो आप देख सकते हैं। तो नेक्स्ट प्लांट देखिए, ये है अपराजिता का प्लांट। तो अपराजिता का प्लांट जो है नर्सरी पर आपको मिल जाता है सिंगल डबल पेटल में। सीड से भी आप इसको अभी भी ग्रो कर सकते हैं, क्योंकि इसका जो प्लांट है हफ्ते दस दिन में छोटा सा प्लांट आपको सीड से मिल जाता है और एक महीने का प्लांट जब होगा तो वो बहुत ही अच्छे से फ्लावरिंग करता है। और इसकी जो फ्लावरिंग है गर्मी के दिनों में, बरसात के दिनों में और बरसात के बाद के दिनों में नवंबर दिसंबर तक इसकी जो फ्लावरिंग है वो होती रहती है। तो देखिए ये अलमंडा का प्लांट भी आप लगा सकते हैं। इसका प्लांट जो है नर्सरी पर आपको मिल जाएगा पचास साठ रुपये का। तो अलमंडा में भी आपको रंग भी मिल जाते हैं और भी। तो गोम्फ्रीना का भी प्लांट लगा सकते हैं। गोम्फ्रीना भी एक परमानेंट प्लांट होता है जिसमें घर सर्दी गर्मी बरसात हर सीज़न में फूल आते हैं। ज़्यादा फूल वैसे इस, इसके जो है गर्मी में ही आते हैं और थोड़े थोड़े फूल जो सर्दियों में भी देता रहता है। और इसके जब फूल खिल जाते हैं तो वो महीनों प्लांट पे खिले रहते हैं और जब सूख जाते हैं तो आप उनको तोड़ के मिट्टी में डाल दीजिए या रख लीजिए, तो फिर उन्हीं से आपको न्यू प्लांट भी मिल जाते हैं। मैंने देखिए एक बार इसको दो तीन साल पहले ख़रीदा था, तो अभी जब इसके सूखे हुए फूल फूल इसका सूख जाता है तो मैं उसको मिट्टी में डालती तो मुझे न्यू प्लांट इसके मिल जाते हैं। गोम्फ्रीना जो है बीस पच्चीस रुपये का नर्सरी पर मिल जाता है। तो नेक्स्ट प्लांट देखिए टिकोमा है। टिकोमा भी आप लगा सकते हैं। टिकोमा भी एक परमानेंट समर फ्लावरिंग प्लांट होता है जिसकी जो फ्लावरिंग है मार्च से लेके नवंबर तक होती रहती है और पूरा प्लांट साल ये प्लांट बना रहता है। और गर्मियों में, बरसात में, बरसात के बाद के सीज़न में ये प्लांट फ्लावरिंग करता रहता है। बहुत ही लो मेंटेनेंस है और इसको नर्सरी पर लेने जाएंगे तो सत्तर अस्सी से लेके सौ रुपये तक ये मिलता है। तो कम केयर में गर्मियों का जो फ्लावरिंग प्लांट है जो जिसमें लगभग पूरा साल ही फूल देते हैं, सर्दी के एक दो महीने छोड़ के, तो ये जोट्रोफा का प्लांट है। जोट्रोफा भी बहुत ही कम केयर में चलने वाला एक बहुत ही खूबसूरत सा फ्लावरिंग प्लांट होता है। तो ये भी आप लगा सकते हैं। नर्सरी पर इसकी ड्वार्फ वैरायटी भी मिलती है। तो ये भी जो है अच्छा प्लांट है कम केयर में फूल लेने के लिए गर्मियों में। तो देखिए ये प्लांट है बेबी सनरोज़ का। तो बेबी सनरोज़ भी एक परमानेंट समर फ्लावरिंग प्लांट होता है। वैसे प्लांट ये पूरा साल बना रहता है, मगर इसकी जो फ्लावरिंग है फरवरी एंड या मार्च से शुरू होकर जब धूप आने लगती है अच्छे से गार्डन में, और फिर इसकी जो फ्लावरिंग है नवंबर दिसंबर तक रहती है, जब तक अच्छे से धूप गार्डन में आती रहती है। वैसे प्लांट ये पूरा साल बना रहता है और नर्सरी पर लेने जाएंगे तो चालीस पचास रुपये का मिलेगा और कहीं से इसकी कटिंग मिले तो खरीदने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि ये कटिंग से बहुत ही आसानी से लग जाता है। मैंने भी ये देखिए जो प्लांट आप देख रहे हैं कटिंग से ही बनाया हुआ है।
तो इसको आप Hanging basket में गमले में लगा सकते हैं। तो अगर आपको जो है खूबसूरत फूल चाहिए, सिंगल पेटल, डबल पेटल या छोटे साइज़ में, तो आप चांदनी का प्लांट लगा सकते हैं। चांदनी के प्लांट में जो खुशबू भी होती है और बहुत वाइट कलर के जो है फूल भी होते हैं। तो चांदनी भी एक बहुत ही सस्ता और कम केयर में मिलने वाला समर फ्लावरिंग प्लांट होता है जो परमानेंट होता है। तो इसको भी आप अपने गार्डन में ऐड कर सकते हैं। तो नेक्स्ट प्लांट देखिए, ये है कनेर का प्लांट। तो कनेर का भी जो प्लांट है बहुत ही खूबसूरत सा एक परमानेंट प्लांट होता है जो डिफरेंट कलर में आपको मिलेगा। तो इसको भी गर्मी के दिनों में फूलों के लिए आप अपने गार्डन में ऐड कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, आज मैंने शेयर किए हैं आपसे कुछ ऐसे प्लांट जिनको आप मई मंथ में, मई के एंड में या जून में अपने गार्डन में ऐड कर सकते हैं। तो इस तरह के और भी बहुत सारे प्लांट होते हैं जो मैं आपसे कभी नेक्स्ट वीडियो में शेयर करूंगी। तो अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगेगा तो इसको लाइक कीजिएगा, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। तो thank you friends video को देखने के लिए। वीडियो आपको कैसा लगा comment करके ज़रूर बताइएगा और फिर मिलते हैं किसी नए वीडियो में नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए बाय, हैप्पी गार्डनिंग।